हमारे यहाँ अक्सर ऐसा होता है कि पहले इंसान इंजीनियरिंग करता है और उसके बाद सोचता है कि अब क्या करना है। और <laughs> ये सिर्फ इंजीनियर्स के साथ नहीं है, आप किसी भी फील्ड में हो, आप अगर 18 टू 24 के एज ब्रैकेट में आते हो, और ये एक्सक्लूसिव नहीं है, लेकिन जो लोग ग्रेजुएशन कर रहे हैं या जो लोग अंडर 30 है अभी भी जो जॉब कर रहे हैं, ये क्वेश्चन बार बार अराइज होता है कि मेरी ज़िंदगी का डायरेक्शन क्या है। अब इस वीडियो के अंदर मैं आपको आपकी ज़िंदगी का डायरेक्शन तो नहीं बता सकता, लेकिन मैं उसको देखने का एक तरीका बता सकता हूँ। सो, मेरा नाम है Sarshar Sayyed and let's get started. सबसे पहली जो चीज़ आती है, मैं आपका ध्यान इस जगह पे लाना चाहूँगा कि ये वीडियो देखने से पहले भी आपकी ज़िंदगी अच्छी चल रही थी, आप दोस्तों के साथ हैंग आउट कर रहे थे, आप चिल कर रहे थे, आपने स्टैंड अप कॉमेडी देखी है, आप अच्छा खाना खा रहे थे। और ये जो चीज़ है ना कि passion, तो ये passion है क्या? हम बोलते हैं कि चीज़ें हमें passion से करनी है या you should do what you love. अगर आप ऐसा कोई काम करेंगे जिससे आपको बहुत प्यार है तो ज़िंदगी में फिर कभी काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन ये है क्या? अभी आप 18 टू 24 के एज ब्रैकेट में हो गए, वो एज ब्रैकेट में पकड़ के चल रहा हूँ। आपके एज ब्रैकेट में ना चीज़ें बहुत टेम्प्रेरी होती हैं। तो जो दोस्त आपको मिलेंगे अभी वो टेम्प्रेरी है, जो काम आप करोगे या जो काम अभी आपको अच्छा लगता है, जो हॉबी अभी आपको अच्छी लगती है, जो खाना अभी आपको अच्छा लगता है, ये बहुत टेम्प्रेरी चीज़ें हैं। जैसे आप अबव 25 जाते हो या 29 की एज में होते हो, जहाँ पे अभी मैं हूँ, आपको एक चीज़ समझ में आने लगती है कि सिर्फ passion आपकी ज़िंदगी नहीं है। आपकी ज़िंदगी में आपके दोस्त है, आपकी फैमिली है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, कलीग्स आ जाते हैं, फैमिली के साथ कौन सा टाइम स्पेंड कर रहे हो, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या हैंडल कर रहे हो, कहाँ पे रह रहे हो, आपका जो एक हिसाब से लाइफस्टाइल है वो बहुत मैटर करता है। सो जिस जो ये वर्ड है ना जो इतना थ्रोन अराउंड है कि passion ही फॉलो करो, आप आपकी एज में अभी जब आप passion को देखते हो तो नज़रिया वो ये होता है कि बस यही करना है। सो मैं दिन रात जैसे मूवीज़ में बताते हैं हम सिर्फ यही करेंगे और कुछ नहीं करेंगे और यही ज़िंदगी है। जब आप जैसे ही बड़े होंगे आपको ये रियलाइज़ होगा कि सिर्फ ये ज़िंदगी नहीं है, ज़िंदगी बहुत बड़ी है। तो अगर आपको by the end of this video और by the end of your life भी आपका डायरेक्शन नहीं मिलता है, आपका passion नहीं मिलता है, तो पहली चीज़ वो कोई बुरी बात नहीं है। सिर्फ आपको फ़र्क इतना पड़ेगा कि ये जो ज़िंदगी है ना जिसके अंदर आप काम करते हो, तो जो आपका नाइन टू एट या नाइन टू ट्वेल्व का जो काम है उसके अंदर आपको थोड़ा कम मज़ा आएगा, बस फ़र्क इतना है। तो पहली चीज़ तो ये है कि सिर्फ passion ही आपकी ज़िंदगी नहीं है। दूसरा, अगर आप किसी गलत रास्ते पे होते और आप सोचते कि नहीं यही मेरा passion है तो वो एक्चुअली और ज़्यादा हज़ार्डियस है। सो, आप जिस मुकाम पे अभी खड़े हो जहाँ पे आप बोल रहे हो कि मुझे कोई डायरेक्शन नहीं है मुझे समझ में नहीं आ रहा वो एक्चुअली बेटर है। क्योंकि यहाँ से आप सही रास्ता चूज़ कर सकते हो या यहाँ से आप एटलीस्ट ये माइंडसेट बना के जा सकते हो कि भाई मुझे पता नहीं क्या कर रहा हूँ। इंस्टेड ऑफ अपना टाइम अपनी मेहनत अपना पैसा ऐसी जगह वेस्ट करना जहाँ पे आपको उस पहाड़ के ऊपर चढ़ के समझ में आया कि ये पहाड़ तो चढ़ना ही नहीं था। ओके ना जब आपको ये चीज़ें समझ में आ जाती हैं तो इमेजिन कीजिए कि आप एक घर में हैं और वहाँ पे एक खिड़की है और खिड़की में से ना आपको माउंट एवरेस्ट दिखता है और सामने उस पर झंडा लगा हुआ है और आपका विजन बस ये बन गया कि मैं इसको चढ़ूँगा और ऊपर जाके फ़ोटो खिंचवाऊँगा। वेल, वो विजन तो है मान लिया लेकिन क्या वो एक अच्छी ज़िंदगी है? ये डायरेक्शन है जिसे आप ढूंढ रहे हो ओके इसको सॉल्व करने का बहुत सिंपल सोल्यूशन है। इस साल में 366 डेज़ है 24 में 2024 में। आप ऐसा समझ लीजिए कि उसमें से 66 डेज़ वेस्ट है। आपकी तबीयत ख़राब हो गई आपका मूड नहीं हो रहा था काम करने का और भी एक्सेट्रा उनको साइड में रख दो। अब सोचो कि 300 दिन है और 300 दिन ना एक कैलेंडर में हर एक दिन का एक ब्लॉक है ठीक है? अब आप ये सोचिए कि अगर आपकी ज़िंदगी का कोई एक हाईलाइट होता है फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे मैं पढ़ाता हूँ तो मैं फ़ोटोग्राफी या इलस्ट्रेशन पढ़ा रहा हूँ तो वो मेरे लिए बहुत अच्छी चीज़ होती है, मुझे बहुत मज़ा आता है। तो अगर मैं उसका एक फ़ोटो निकाल के एक ब्लॉक में डाल दूँ कि आज मैंने ये किया, फिर दूसरे ब्लॉक में भी वही डालूँ, तीसरे ब्लॉक में भी वही डालूँ, और ऐसा करते करते अगर मेरी पूरी ज़िंदगी निकल जाए तो भी मेरे हिसाब से वो बहुत अच्छी ज़िंदगी होंगी कुछ, क्योंकि मुझे वो करना है। अब अगर सेम सवाल मैं आपसे पूछूँ, अब आप ये इमेजिन कीजिए कि आप मे बी जिम में हैं, ओके, और जिम में आप बेंच प्रेस उठा रहे हो और आपने उसका एक फ़ोटो निकाल के एक ब्लॉक में डाला, तो ऐसा कौन सा काम है जो आप 300 दिन करना चाहेंगे? वो आपकी ज़िंदगी का डायरेक्शन है कि मुझे ये काम करना अच्छा लगता है, ये मेरी जर्नी है। हम जो विजन में देखते हैं ना कि मूवीज़ के अंदर किसी ने टेड टॉक दे दिया और वो बस एक पर्वत के ऊपर चढ़ा हुआ है, तो वो सिर्फ एक दिन है, लेकिन उससे पहले जो आया उसको सिर्फ एवरेस्ट अचीव करना नहीं पसंद है। हाँ वो उसका विजन है, उसका गोल है, लेकिन उसको पहाड़ चढ़ने में मज़ा आता है। ये उसकी लाइफ है, ये उसका डायरेक्शन है। तो क्या आपको किताबें पढ़ने में मज़ा आता है, आपको स्विमिंग करने में मज़ा आता है, आपको पोइट्री लिखने में मज़ा आता है? ये समझ में आएगा जब आप इस कैलेंडर को देखोगे, ठीक है, 300 दिन। अब आप हर एक दिन के अंदर अपने आप को इमेजिन कर रहे हो कि मैं इतना जी सकता हूँ इस चीज़ को। अगर आप उस चीज़ को उतना टॉलरेट कर सकते हो तो फिर वो आपके लिए आपका passion बन सकता है, ठीक है, वो डायरेक्शन हो सकती है आपकी। अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें हैं जिनका ख्याल रखना है। पहला, जब आप ये डिसाइड कर रहे हो ना, जैसे लोग ट्रैवल के लिए डिसाइड कर रहे हैं, आधे लोगों को ट्रैवल करने सिर्फ इसलिए जाना है क्योंकि उनको इंस्टाग्राम पे फ़ोटो या रील डालनी है, क्योंकि किसी और ने डाला तो उनको भी डालना है।
ये रियलाइज़ करना लोग भूल जाते हैं कि क्या मुझे ट्रैवलिंग पसंद है। गिवन कि ट्रैवलिंग एटी परसेंट लोगों को पसंद है बट बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो जाके सनराइज़ या सनसेट को देख के सोचते हैं, यार ये इसमें देखने ऐसा क्या है? अगर आप उनमें से है और आप ट्रैवलिंग में जाते हैं तो फिर आपको वहाँ पे शायद इतना मज़ा ना आए। तो सबसे पहला रीज़न तो ये है कि आपका जो वाई है, आप क्यों कर रहे हो, वो आपके अंदर से इंस्पायर्ड होना चाहिए। वो आपको उससे एक मीनिंग मिलना चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे अभी मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ऐसा हो सकता है कि इसके बाद कोई वीडियो ही ना आए और ना ये चैनल मोनोटाइज हो, ना सब्सक्राइबर बढ़े, ना कुछ हो। तो क्या? ये वीडियो आप तक पहुँचा। मे भी आपकी ज़िंदगी में थोड़ा सा बेनिफिट हुआ। तो मैंने वहाँ पे वो एक छोटा सा बेंचमार्क अचीव कर लिया ना। That is my why for this your why can be anything else for something whatever you want to do जो चीज़ आपको नहीं करनी है, और यहाँ पे लोगों को डर भी लगता है पैशन को चेज़ करने में कि नहीं हुआ तो क्या? ये कब आता है? फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे अभी मैंने यूट्यूब इस इंटेंशन से शुरू किया है कि बस मुझे हज़ार सब्सक्राइबर्स चाहिए, मुझे मोनेटाइज करना है, जो अच्छी चीज़ है, बुरी चीज़ नहीं है, बट मुझे ये करना है, और अगर नहीं हुआ तो फिर आपके दिमाग में आता है कि अब लोग क्या कहेंगे। अब जहाँ पे ये आता है ना, यहाँ पे इंसान फिसलना शुरू होता है, यहाँ पे रिग्रेट आना शुरू होती है कि मैं गोल के लिए जा सो सकता हूँ, लेकिन अगर नहीं हुआ तो क्या हुआ? ओके तो जब आप निकल रहे हो, उस, आपने उस माउंटेन को देखा है और आप सोच रहे हो चलो मैं जर्नी तय करता हूँ, आप अपने घर से निकलते हो तो घर से निकलना तो ज़रूरी है, बिल्कुल ज़रूरी है, लेकिन जब अपने शू लेसेस आप बाँध रहे हो ना, तो उस टाइम ये भी सोचना ज़रूरी है कि क्यों कर रहे हो आप। तो सबसे पहले तो किसी और के लिए मत करना, ठीक है। जो भी आप लेते हो, अगर आप जिम ट्रेनर बनना चाहते हो, आप बोलते हो ये मेरी डायरेक्शन है, लेकिन आपको एक्सरसाइज करने से अच्छा ज़्यादा मज़ा वैलिडेशन लेने में आता है लोगों का, तो फिर कहीं ना कहीं जाके ये अटकेगा, क्योंकि हर कोई आपके लिए हमेशा खुश नहीं होने वाला। उससे बेहतर ये है कि आप अपना एक मीनिंग ढूंढो कि चलो मुझे काम करना अच्छा तो लगता है, लेकिन इसके अंदर मीनिंग क्या मिल रहा है मुझे, और फिर आप उसको लेके जाओ। ये हुई पहली चीज़। दूसरी, ऐसे भी लोग होंगे जिनको ये सारे 300 जो ब्लॉक्स है उसके अंदर सारी अलग अलग एक्टिविटीज़ होगी और उसमें कुछ भी गलत नहीं है। दो तरह की पर्सनालिटीज़ होती हैं, एक है सचिन तेंदुलकर, और उन पे भी आएंगे बात के एग्जाम्पल में, but Sachin Tendulkar started cricket at the age of sixteen if I am not wrong, और उसके बाद उन्होंने वही किया है। लेकिन एक और बहुत प्रोमिनेंट एथलीट है दुनिया में जिनका नाम है रॉजर फेडरर। इन्होंने कम से कम 19 गेम्स चेंज किए थे अपने गेम पे अराइव होने से पहले।
और ये आपके लिए भी हो सकता है कि वो जो तीन सौ दिन है, अगर आप ये सोचो कि इन तीन सौ दिन में से मैं क्या क्या करना चाहूँगा तो ऐसा जस्ट समझ लीजिए कि आप दस दिन कुकिंग करते हो, आपने ट्वेंटी डेज़ स्विमिंग कर लिया, जिम का एकदम जोश में आके जनवरी में रजिस्ट्रेशन लिया, उसके बाद में एक हफ़्ता गए और फिर छोड़ दिया। गिटार खरीदी, गिटार चार दिन बजाई, अभी वो कबर्ड के ऊपर पड़ी हुई है। सबसे पहली बात, जब मैं बोल रहा हूँ ये फ़नी लग रहा है, बट इसमें कुछ भी बुरा नहीं है यार। आप explore ही कर रहे हो ना अपने आप को, तो उसमें गलत क्या है? आप घर से निकले, अब आप रास्ते ढूंढ रहे हो कि आपको कहाँ जाना। अब इसमें ऐसी चीज़ होगी कि आपको ये काम आपने दस दिन के लिए किया, आप सोच रहे हो ये तो मैं दस दिन ही कर सकता हूँ, कुकिंग मैं पाँच दिन ही कर सकता हूँ, ओके, और फिर गिटार में चार दिन ही बजा सकता हूँ, शायद पोएम मैं पचास दिन लिख सकता हूँ या अस्सी दिन लिख सकता हूँ, जिम में मे बी तीन महीने कर सकता हूँ जो नब्बे दिन हो जाता है। जब आप ये देखते हो तो आपको समझ में आता है कि ये एक काम है जिसे मैं टॉलरेट कर सकता हूँ और ये मैं करूँगा। अब ऐसा समझिए तीन सौ दिन छोड़ दीजिए, अब वो नाइन्टी डेज़ को लेता है, ठीक है। तो आप जो डे वन पे थे ना, वो आप डे नाइन्टी पे नहीं रहोगे, आप बहुत इम्प्रूव कर चुके होगे। और कंसिस्टेंसी के बारे में एक मिथ है कि वो रोज़ होती है, ऐसा नहीं होता। आपने पहले दिन किया, तीसरे दिन किया, पाँचवें दिन किया, सातवें दिन किया, नौवें दिन किया, ग्यारहवें दिन मिस हो गया, पर अगर आप तेरहवें दिन वापस शो अप करते हो, that is enough to keep it consistent. Okay, अगर आपका टाइम ऐसे भी चल रहा है तो आपको एक पैटर्न तो समझ में आएगा कि आप क्या कर रहे हो, ओके, क्यों कर रहे हो। आप खुद को ढूंढ रहे हो यहाँ पे, आपने गिटार में खुद को explore कर लिया और आप नेगेटिव कर रहे हो ना। आप एक चीज़ करके बोल रहे थे कि मुझे ये चीज़ करना अच्छा लगता है, आप आप ये चीज़ करके बोल रहे हो कि मुझे ये चीज़ करना नहीं अच्छा लगता है। तो ऐसे ही समझ लीजिए कि ऐसी तीन हज़ार चीज़ें हैं और पाँच हज़ार चीज़ें दुनिया में जो आप कर सकते थे, तो एटलीस्ट आपने कुछ पे क्रॉस तो मार दिया, अब तो क्लियर हो गया ना आपके मुझे ये नहीं करना। अब आपने जो चीज़ ज़्यादा की है जिसके अंदर आपको सुकून मिलता है, passion का अगर हम मतलब ढूंढें ना तो उसका मतलब होता है सुकून। जो भी काम करने में आपको सुकून मिलता है वो passion है। उसका मतलब ये नहीं है कि कोई एकदम आपकी बॉडी में रश होना चाहिए कि मुझे करना ही करना है। कभी कभी शांति से बैठ के अगर आप ड्राइंग बना रहे हो तो वो भी कई लोगों का passion है जिससे वो कमाते हैं। So it basically means peace. It is just foryou, not for showing anyone, just foryou, and you just love doing it, that's it. Okay, अब यहाँ पे और आगे जब आपने समझ लीजिए आपने कोई एक चीज़ पकड़ी और आप उसको तीन सौ दिन नहीं कर रहे हो, नब्बे दिन कर रहे हो या सिर्फ तीस दिन कर रहे हो, बट एटलीस्ट आपने कुछ होल्ड तो किया। अब जब आप इसमें आगे बढ़ रहे हो, ओके, यहाँ पे आप काम रिपीटेडली कर रहे हो तो degree, job, you know, expertise, ये सब बाद में आती है। पहले आप एक काम को पकड़ के पूरे सुकून से, पूरी कंसिस्टेंसी से उसे किए जा रहे हो बार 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 बार।
अब यहाँ पे आप उसके बारे में कोर्स ले सकते हो, उसके बारे में एक इंटर्नशिप ढूंढ सकते हो और आप उसके बारे में एक एक्चुअल डिग्री में एनरोल हो सकते हो अगर आप बहुत ज़्यादा सीरियस हो तो। लेकिन ये सारी दुनियावी चीज़ें हैं जो दुनिया के साथ में आपको उसमें सक्सेस होने में हेल्प करेगी, ओके। लेकिन कुछ चीज़ें इंटरनल होती है, जैसे एक होती है बोरियत, बोर्डम। जब आप एक ही चीज़ को बार बार रिपीट करते हो ना, भले ही वो दुनिया की सबसे बेस्ट चीज़ क्यों ना हो, कहीं ना कहीं आपको बोर्डम महसूस होगा ही होगा। तो अगर आपको किसी चीज़ में बोर्डम महसूस होता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो चीज़ ख़राब है, ओके, या आपका passion ख़त्म हो रहा है। किसी भी चीज़ को बार बार करोगे, आप इंसान हो, आपको एक वक्त के बाद बोर्डम महसूस होगा। कि ये है कि उस बोर्डम से आप पीछे नहीं हटना, उसमें आगे बढ़ते जाना है, क्योंकि थोड़ी देर के बाद वो चला जाता है। और वो चला इसलिए जाता है क्योंकि रिफ्लेक्सेस डेवलप होते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने जब पहली बार स्कूटी या बाइक चलाना शुरू किया होगा तो बहुत सारी चीज़ों पे ध्यान गया होगा, एक्सेलरेटर, क्लच, ब्रेक, थोड़ी चिढ़ भी आई होगी। लेकिन अब जब आप अपने घर के नीचे उतर के गाड़ी में चाबी निकाल के आगे तक निकल जाते हो, फर्स्ट सेकंड गियर पे चले जाते हो, तब तक आपको ध्यान भी नहीं रहता कि आपने गाड़ी कैसे निकाली, क्योंकि वो रिफ्लेक्सेस डेवलप हो गया ना, वो आपके काम में अच्छा होने में आपकी मदद कर रहा है, ओके। सो ये यहाँ पे डेवलप होना शुरू हो जाता है। एक बार ये हो गया तो फिर आप चीज़ों को खोजना शुरू करते हो। अब सचिन तेंदुलकर वाले एग्जाम्पल पे वापस आते हैं, ठीक है, और यहाँ पे चीज़ें इंटरेस्टिंग होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे पूछूँ कि सचिन तेंदुलकर क्या है, तो मेरे हिसाब से सारे यही बोलेंगे कि वो क्रिकेटर है, ठीक है, और सही आंसर है। लेकिन अगर सचिन तेंदुलकर इंडिया में पैदा नहीं होते तो फिर आपका आंसर क्या होता? लेट्स जैसे वो एक ऐसी कंट्री में, मे बी यूएसए, जहाँ पे क्रिकेट बहुत कम खेला जाता है, अब वो क्या करता? तो सचिन तेंदुलकर मे बी दुनिया के बेस्ट बेसबॉल प्लेयर होता है, ओके, हिटर होता है। अब ये कैसे हुआ? क्योंकि सचिन तेंदुलकर के अंदर कुछ क्वालिटीज़ है जो उन्हें इसका जजमेंट सही देती है। फिर आप इसे टैलेंट भी बोल सकते हो, इसे आप हार्डवर्क भी बोल सकते हो, दोनों को मिला भी सकते हो, ओके। वैसे ही जब आप अपना काम करने लगते हो ना, तो आप अपने अंदर जो मसल्स है, मे बी क्रिएटिविटी के, मे बी कम्युनिकेशन के, मे बी कैलकुलेशन के, मे बी मेमोराइजेशन के, जो भी मसल्स हैं आपके अंदर, वो आप क्योंकि उनको पॉलिश कर रहे हो, आपके रिफ्लेक्सेस डेवलप हो रहे हैं, आपको उनको काम करने में मज़ा आ रहा है, अब आप खुद को खोज रहे हो। अब यहाँ पे आने के बाद ऐसा हो सकता है कि आपने जो पहले पहाड़ देखा था, ठीक है, क्योंकि हम तो चलने से प्यार कर रहे थे कि हमको जर्नी में इंटरेस्ट है, विजन हम बाद में देखेंगे, अब हो सकता है विजन शिफ्ट हो जाए।
राइट? क्योंकि आप खुद को explore कर रहे हो। मैं मेरी जर्नी बताता हूँ। मैंने जब शुरू किया था आई वॉज इनटू फोटोग्राफी। उसके बाद में मुझे ऐसा लगा कि नहीं यार, I am more of a visual artist than just a photographer. तो फिर ग्राफिक डिज़ाइनिंग भी आ गई, फिर इलस्ट्रेशन भी आ गया। उसके बाद में रियलाइज़ हुआ कि ये विजुअल कम्युनिकेशन है, बट मुझे तो पूरे कम्युनिकेशन मुझे जम रहा है। उसके बाद फिर टीचिंग आ गई, यूट्यूब वीडियो रिकॉर्ड करना आ गया, ओरल आ गया जो मैं अभी बोल रहा हूँ। तो जब आप चीज़ें करना शुरू करोगे ना, तो आप खुद को ढूंढोगे और फिर आपको अपने आप ही डायरेक्शन मिलेगी। ओके, अब इसमें एक बेनिफिट ये है, और एक कोट है कि the jack of all is the master of none, लेकिन ये आधा ही सुना हुआ है। इसका जो बाकी का है वो है कि even that is better than the master of one, because आपको कई स्किल्स आती है। और ये मेरे खुद के जॉब में काफ़ी इफ़ेक्टिव है, क्योंकि वेर आई टीच, मैंने फोटोग्राफी से पढ़ाना शुरू किया था, बट अब मैं इलस्ट्रेशन भी पढ़ाता हूँ, मैं ग्राफिक डिज़ाइनिंग भी पढ़ाता हूँ, क्योंकि मैं इन सब जगह से आ चुका हूँ। उस वजह से मेरी सैलरी जो वन एक्स होती थी वो थ्री एक्स है, क्योंकि मैं तीन चीज़ें पढ़ा रहा हूँ। वैसे ही जब आप कोई भी काम करते हो, जब आपकी एक्सपर्टीज़ उसमें डेवलप होती है तो आप उसको हैंडल बेटर तरीके से कर सकते हो। और ऐसा भी हो सकता है कि आप एक ही चीज़ लो, उसी के अंदर फोकस करो, उसी के अंदर चार लाख रुपए महीना कमाओ, हो सकता है, डेफिनेट है। और जो बाकी की स्किल है वो आपको हेल्प करेगी। तो ये प्रॉब्लम नहीं है कि डायरेक्शन क्यों शिफ्ट हो रहा है, हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। आप खुद को खोज रहे हो, ये ज़्यादा बड़ी चीज़ है। अगर ये पूरा वीडियो देखने के बाद भी आपको ऐसा लगता है कि आपको डायरेक्शन नहीं मिल रही है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्त। आप पूरी ज़िंदगी एक बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हो इवन विदाउट डायरेक्शन, बिकॉज जैसे जैसे आप खुद को explore करोगे आपको और आइडियाज़ आते जाएंगे। So it is not a problem. Now that is it from my side. I hope आपको वीडियो थोड़ी हेल्पफुल हो। ऑलराइट, अगर अच्छी लगी हो तो please subscribe, like and share, because ultimately grow करना है। Thank you.